गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, मैं GUDDU SIR आप सभी का इस वीडियो में स्वागत करता हूं। बच्चों, आज आपके सामने क्वेश्चन नंबर 11 है, ठीक है, और ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बोर्ड परीक्षा में पूछा भी गया है, ठीक है, बोर्ड एग्जामिनेशन में आ भी चुका है ये क्वेश्चन। अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चन में क्या है, ये क्वेश्चन लिखा है, आपको इसके इक्वल ये प्रूव करना है। तो फिर से वही चीज़ आ गया कि देखिए यहाँ पर ब्रेकन में क्या लिखा, x plus y plus z. तो देखिए मैं चेक करूंगा क्या इन सबको, मतलब C one C two C three को ऐड करने पर क्या x plus y plus z आ सकता है, नहीं आ सकता, या R one plus R two plus R three करने पर ये चीज़ आ सकता है, नहीं आ सकता है। अगर आ जाएगा तो आपके लिए बहुत आसान। सबसे पहले तो हमको यही चेक करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर जो रहता है सबसे पहले हम उसी को बनाने का कोशिश करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, अगर मैं इस देखिए सी वन में मतलब इसको इसके साथ ऐड करेंगे टू एक्स आएगा। अब यहाँ पर देखिए टू वाई हो जाएगा, टू जेड, इसमें देख लो क्या आ रहा है, two z two y two x. कहने का मतलब है कि अगर सी वन में हम क्या कर दें, बोलो हम यहाँ पर C one C two C three माने C one C two C three को ऐड कर लें और सी वन की जगह रख दें तो ये चीज़ मिल सकता है। कैसे मिलेगा आप खुद देख लीजिए भाई। देखिए इसमें इसके देखिए सी वन ये है, सी टू ये है, सी थ्री है, तो ऐड करो देखो क्या आएगा, आ रहा है two x plus two y plus two z, ये तो बन रहा ही नहीं बन रहा है। अब इनको तीनों को ऐड करो देखिए क्या बन रहा है, इधर भी ध्यान दीजिएगा। तो ये भी देखिए लिखना सी वन के लाइन में है, जोड़ना तीनों को है, ऐड करना तीनों को है, लेकिन लिखना किसमें है, सी वन में। तो सी वन तो आपका यही है पहली पहला कॉलम, ठीक है। तो चलिए ऐड करिए, इसमें भी क्या आएगा, two x plus two y plus two z. बोलो क्लियर हो गया नहीं हो गया। इसमें देखिए क्या होगा, यहाँ भी वही चीज़ हो रहा है, two x plus two y plus two z, आगे नहीं आ गया। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, इधर क्या लिखा है भाई, एक्स, यहाँ पर लिखा है y plus z plus two x, इधर क्या है, एक्स है, इसको लिख लीजिए y y x plus z plus two y. Clear हो गया नहीं हो गया। अब यहाँ पर देखिए इस लाइन में कुछ कॉमन हो रहा है, क्या कॉमन हो रहा है, ये पूरा क्या है भाई, two x plus two y plus two z, कि नहीं, ये कॉमन हो गया नहीं हो गया। तो जब कॉमन हो गया तो बच्चा क्या है यहाँ पर वन वन वन, ठीक। यहाँ पर क्या हो गया भाई, एक्स, और ये क्या है यहाँ पर पहले ध्यान दीजिएगा फटाफट, y plus z plus two x, यहाँ पर एक्स लिखा हुआ है, इधर भी ध्यान दीजिएगा क्या लिखा है, वाई वाई, और यहाँ पर लिखा x plus z plus two y. और मैंने आपको पहले ही बता दिया है, क्या बता दिया था कि अगर देखिए इसमें क्या देख रहे हो, इसमें पहला कॉलम है, ठीक है, ये सी वन है, इसमें सभी एलिमेंट क्या हैं, सेम हैं। तो मैंने बताया अगर इस तरह के कभी कंडीशन मिले तो आपको करना क्या चाहिए भाई, कॉलम के यहाँ फर्स्ट कॉलम के सभी एलिमेंट सेम हैं तो काम किस में होगा, रो में होगा, क्योंकि कॉलम में सेम है ना एलिमेंट, तो काम किस में करेंगे, रो में। तो क्या काम करेंगे, R one replace R one minus R two और R two replace R two minus R three. ये बात तो मैं बार बार आपको बता रहा हूँ कि यही लिखते हैं, अगर का रो में काम करेंगे तो यही लिख दीजिए, आपका काम हो जाएगा, ठीक है। अगर यही चीज़ रो में अगर इक्वल होता है तो काम किस में करते हैं, हम कॉलम में करते हैं, और कॉलम में भी क्या करते हैं, सब यही चीज़ लिखते हैं, केवल आप आर की जगह आप सी सी कर देते हैं। बोलो क्लियर हो गया नहीं हो गया? चलिए आगे देखते हैं क्या होगा, ये सब्ट्रैक्ट करते हैं, देखते हैं क्या आ जाता है ये, ठीक है। बहुत आसान सवाल है, इसमें बिल्कुल दिमाग नहीं लगाना है। अब यहाँ पर देखिए टू कॉमन ले लीजिए तो क्या आएगा, x plus y plus z, कि नहीं? देखो आपको यही लाना भी था, इतना इतना मिल गया, केवल आपको क्यूब और लाना है बस। चलिए देखिए, तो भाई देखिए क्या करोगे, आर वन से are to, तो भाई वन से वन जाएगा, क्या आएगा बताओ, जीरो। इसमें से जब इसको सब्ट्रैक्ट करोगे, एक्स में से अगर इनको सब्ट्रैक्ट करोगे तो क्या आ जाएगा बताइए फटाफट, minus x minus y minus z आ जाएगा कि नहीं। आगे बढ़ जाता हूँ, वाई से वाई जाएगा तो आपका जीरो हो गया, ठीक। अब देखिए यहाँ पर फिर से देखिए अब क्या है, अब are to से आर थ्री सब्ट्रैक्ट करना, जो जो कुछ भी आएगा उसको are to वाली लाइन में लिखना है। तो भाई are to ये है, आर थ्री ये है, तो वन से वन जाएगा, क्या आएगा, ये भी जीरो हो गया। इसमें से देखिए, इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करोगे तो आपका आ जाएगा x plus y plus z आ जाएगा। बोलो क्लियर है नहीं क्लियर? और इसमें से जब इसको आप सब्ट्रैक्ट करोगे, वाई से जब इसको सब्ट्रैक्ट करोगे तो ये आपका आ जाएगा क्या बोलिए, minus x minus y minus z, ठीक है। जगह नहीं है यहाँ पर देख लीजिए, minus x minus y minus z है, ठीक। और नीचे इससे कोई मतलब है नहीं, ये तो ऐसे ही एज it is लिखा रहेगा, एक्स जेड टू वाई, ठीक। अब यहाँ पर देखिए इसको और थोड़ा सा सही से लिख देता हूँ, एक्स जेड टू वाई, ठीक। अब यहाँ पर देखिए क्या करेंगे हम, फिर से वही काम करने चल रहा हूँ। देखिए एक्सपैंड किधर से करेंगे, सबसे बड़ी बात तो यह है, पहले ये सोचने की बात होती है कि भाई हम एक्सपैंड कर रहे हैं लेकिन किधर से करेंगे। तो भाई देखिए जीरो लोगे जीरो हो जाएगा टोटल, इस जीरो को लोगे तो टोटल जीरो चला जाएगा, वन लोगे तो जाएगा, वन लेने का मतलब ऐसे काट दो परपेंडिकुलर, कट गया नहीं कट गया। अब जो कुछ बचता है उसमें इसे बनाओ, इसका इसका मल्टीप्लाई होगा और जो कुछ भी आएगा उसमें से इनका मल्टीप्लाई, इनको मल्टीप्लाई करके सब्ट्रैक्ट कर देंगे। तो भाई देखिए ये माइनस ये माइनस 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 कॉमन ले लेंगे तो अंत क्या आ जाएगा, माइनस बाहर हो जाएगा, ब्रैकेट के अंदर आ जाएगा x plus y plus z, वही चीज़ यहाँ पर भी आ जाएगा। तो भैया जब इसका इसका मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा ना, x plus y plus z का होल स्क्वायर। और देखो इसका इसमें कराएंगे तो जीरो हो जाएगा, तो इसीलिए हमने आगे प्रोसेस नहीं किया, ठीक है, इसीलिए मैंने उसको लिखे लिखा नहीं, सब्ट्रैक्ट नहीं किया, नहीं करके चाहो को दिखा दें, ठीक है। जैसे वन है, ऐसे यहाँ पर बड़ा ब्रेकर लगा देता हूँ और यहाँ पर देखिए माइनस जीरो कि नहीं, ये बंद हो गया कि नहीं। अब देखिए अंदर क्या बच रहा है आपका, केवल ये स्क्वायर बच रहा है और बाहर तो यही है। तो जब इसका इसमें मल्टीप्लाई कर दोगे, भाई इससे तो कोई मतलब है नहीं आपको, ठीक है, तो आपका क्या आ जाएगा two x plus y plus z और टोटल यहाँ स्क्वायर है, यहाँ पर वन है, तो क्या हो जाएगा, ये क्यूब हो गया। और आपको यही लाना था कि नहीं। तो देखिए बहुत आसान तरीके से ये क्वेश्चन आपका सोल्यूशन हो जा रहा है, ठीक है। तो इन क्वेश्चनों को आपको अच्छे से लगाना है, ठीक है, और इसको समझ करके कॉपी में जब तक आप बैठ करके नहीं लगाओगे तब तक आपको कुछ ना कुछ सस्पेंस आपको बना रहेगा आपका, ठीक है। तो बच्चों अगर ये वीडियो समझ में आ गया हो तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन के बटन को अवश्य दबाएं ताकि हमारे द्वारा जितने भी वीडियो डाले जा रहे हैं सीधा आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।